वेलकम टू टेक्नोविट फ्रेंड्स यहां आपको मिलते हैं वीजवली इंपेड पॉर्संस के लिए तयार किये गए खास टेक्नोलोजी से रिलेटेड ट्यूटोरियल्स तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे और अपने सारे फ्रेंड्स को भी शेयर कर दिजे टेक्न क्यान जी हाँ फ्रेंड्स यह है टेक्नोविट फ्रेंड्स यूट्यूब चैनल आपका दोस्त हमेशा आपके साथ नमस्क्राइब इत्रह सिंदिक मौश्यार्मा तो सुबह के दस बज चुक है और हम आप लोगों के लिए एक और यूज वीडियो लेकर आ गये हैं तो इसे यूज वीडियो भी नहीं का जाएगा चोटाइब वीडियो करेंगे और इस टापिक पर हम एक दो दो तीन वीडियो में बात करने की कोशिश करेंगे कोमेटरी स्क्रीन डिटर का प्रतलन बहुत है आजकल और बहुत लोग इसे इस्तमाल कर रहे हैं और इस्तमाल करने के सा चलो आराम से बनाएंगे तो चलिए कोमेंटरी स्क्रीन डिटर को ओन करते हैं इस सीखते हैं क्या इसमें कुछ नया है हमारे लायक से हमने ओन कर लिया है स्क्रीन डिटर के कमेंटरी स्क्रीन डिटर ओन है हमारा और आप इसे में में जो सेटिंग काम किये मैं वही बता हुआ च्यादा अगर आपको भी विस्तरित वीडियो इसके चाहिए तो मुझसे फिर बताएगा मैं करूगा यह जेनल सेटिंग है इसके विशे मैंने वैसे लग वैसे नहीं हुआ है आप को सेटिंग स convention आपको परमिशन स्टेटस चेक करना होता है विया अपने क्या क्या चीज़ की पर्मीशन नहीं देनी यह तो यहां से शिक्निंट चल रहा सकते हैं परमिशन नॉट ग्रांटेड आगया है देखिये क्या है देख लेते हैं approximate location only in the foreground approximate location background में अगर इसको यूज कर लाओ, directly call phone number ये permission और एक दूसरा this app appear on top of the other app के उपर हो जागी तो इसके पास सारी apps का पुरा control हो जाएगा ठीक ना, एक option ये भी होता है request install packages, आप इसके through भी किसी भी package app के को install कर सकते हो, तो फिर उसमें इसके कुछ control है, वो काम करते हैं, अगर आप चाहो तो एक कर सकते हैं, लेगे नोजे तो इसकी कोई ज़रत लगती नहीं है, क्या कि installer package तो अबारा खुद का ही, इसका ठीक होता है, accessible ही होता है, तो इसको install करने की कोई मेरे को लगता नहीं कि इसके through अपने install करना है, आप system की setting को modify कर सकते हो, ये भी एक जिसमें है option, phone status के identity भी रीड कर सकता है, इसके जैसे अगर मैं क्लिक कर दिया न, आपको आवास सन रही होगे न, record audio, audio भी record करेगा कि कोई voice recognition करेगा, प्रसाइस location, फोटो और वीडियो के ले सकता है, call log भी पढ़ सकता है, phone के answer भी देगा, read your contacts, access location in the background, cancel button, access location, background में भी location ये, ok कर दिया बस simply, अब देखेगा, आपको पर कुछ पर्मिशन मागेगा, allow कर दिया, while using the app, ठीक, this app may want to access your location all the time, even when you are not using the app, allow and set, while using the app button, while using the app, only this time, don't allow करेंगे, ले question का क्या जरू होता है इसको, allow G2O plus to record audio, record audio, while using the app button, only this time button, while using the app button, allow G2O plus to access your phone call logs, phone call log, आप चाहते हो कि ये आपका phone call log पढ़े, तो चाहो तो on करो नहीं तो मत करो, आपकी मर्जी ये करना चाहो तो, आपकी मर्जी ये करना चाहो तो, चाहो पर देते हैं कुछ नहीं विगरेगा, चाह विगरेगा, allow G2O plus to access your contacts, आपकी contact को access करें, allow button, लाओ कर दो, allow G2O plus to make and manage phone calls, फोन को लाओ कर दो, बस ये कुछ settings होती है, तो ये हमने कर ली, इसके बाद, display pop-up window, यहाँ पर भी कुछ है, curtain mode के लिए option होता है, इसमें ये, दोस को grant permission दे दो, बस कुछ नहीं होता है, यहाँ पर देखिए, ये क्या है कि, ये, इसमें कोई application पर select करना पड़ेगा, not allowed, allow कर देते हैं क्या होता है, उस नहीं होगा, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, ये तो, notification display permission आप चाहते हैं गे notification की permission दे इसको तो दे सकते हो, automatic startup permission ये भी आप कर सकते हो, चेक, about commentary screen reader, about commentary screen reader, about commentary screen reader, about commentary screen reader, बाद, आपको जो भी permission आपको लगता है देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए, ये तो आपको पताएं कि भी इसको चेक करोगे तो हिंट बो लेगा, इसको जो list focus होगी उसको read करेगा, automatically read notifications from the notification bar checkbox unchecked, और automatically इसको check कर दोगे ना तो notification कोई भी आएगी वो notification बाहर से बोलेगा, आपको बाहर बाहर दिश्टिप करेगा, कि हमारे phone में 50 notification आती है, तो इसे और नहीं करना चाहिए, इसको जेसे ओन कर दोगे हाँ, इसको जो फिर से all कर दोगे आप, तो क्या यह अब देखिए अब डाउन कर रहा है एक उगली से काम कर रहा है और लेट राइट यह काम कर रहा है लेकिन जो मैं इसको बन कर दोगा अब मैंने इस option को बन कर दिया तो देखिएगा अब डाउन हो रहा है अब क्या होगा कि राइट राइट स्वाइप करोगे जब तो option आएंगे और दाउन करोगे तब यह option आपके चेंज होंगे यह भी कर सकते है आपको चुग चीत लगे हो करें अब डाउन कर लिया मैंने तो देखो अब डाउन हो रहा है अब डाउन से जो है next item next option पर जा रहा है लेकिन लेट रेट स्वाइप करेंगे लेट राइट से वर्ड लाइन पर जा रहा है लेकिन आपको चेंज करना चाहें तो जैसे अब डाउन से नेक्स्ट पर जाएंगे और राइट लेट से रीडिंग कंट्रोल इतादी को स्तमाल कर पाएंगे तो इसको अगर आफ रखोगे तो यह होगा अगर ऑन रखोगे इ इसको रहा है अब ये अब लेट से काम करने लेगा मैं जैसे आप डाउन कर रहा हूं तो यह कौपी पे पेज वर्ड यह सब ऑप्शन ठीक रहा है अब कस्टम जेस्टर भी यूज कर सकते अपने द्वारा बनाएंगे और इसके खुद की जेस्टर जो है जैसे अब स्टम जेस्टर स्कीम सेटिंग भी यहां से आप से खुल सकते हो दिखिए यहां से क्या होगा अब जेस्टर डिफॉल्ट अब अपने साब से कुछ भी तो आप इस जनरल वाले अप्शन से भी इसको सेट कर सकते हो ठीक है ना क्युक्त अब जेस्टर शेक कॉस्टम जेस्टर और बस इतने ऑप्शन आप रखना एंजन अगर आपको जिसे नोटिफिकेशन आगे आपको स्क्रीन बंद हो गया टाइम सुनने के लिए यह सब सेकंडरी टीटिफिकेशन का काम वही होता कि आपको नोटिफिक इसक्टर यह डिफोल्ट कर रहा है आप इस पेज सेकंडेटीश भी उसकर सकते हैं तो दोनों टीटिए सट कर सेज़ें थिपरस्ट मैंने इस एंगन टीटिए अंगन सारे मिल जाएंगाएं टीए सब्सक्राइब टीए निट्टिए अशन ऑन च्टेए प्रीप्टेशन आ वाँ अब छूब आप चेक्ट रहें लिए तो फिर वो सकंदी तिटिए काम नहीं करेंगा फिर सारे इंग पड़ेगा इसको चेक करेंगी तो यह सा यह स्पीड इसकी एक दम फास्ट कर देता है अगर आप चाहो तो एक्सेलराशन जिस न्वीडिया में उप्शन होता है यह बूस्ट स्पीड करने का यह TTS की रेट है स्पीड बढ़ा सकते है यह TTS वोल्यूम रेशो है यह TTS का पिछ है इसको नहीं चेक करना हो अगर आप चाहते है यार यह मेरे नहीं लगता मेरे को साही नहीं लगता मेरे को मेडिया वॉल्यूम से काम करेंगा ऊठो अब देखेंगे मीडिया वॉल्यूम पर काम करगा जो मीडिया वोल्यूम है जितना हमारा उतना ही रहेगा और जैसे में से चेकर अब आपको लग रहा होगा आवाज तेज हो रही है इसके ना पता नहीं स्क्रिंड कोटिंग में आपको सुनाई दे रही है तो तो आपको में टीटियस सेटिंग केंदर यह ऑक्ष यह प्रॉक्सिमिटी सेंसर चेक प्रॉक्सिमिटी सेंसर श्चीज जेसे पढ़े रहे हो तो पढ़ता रहे तो आप इसको चाहिए ठीक है बाद बटन क्या देख लिए तो यह बादि यह सेंग्स एडिट्स एंग्स थैनिस बाकी तो यह यह सिस्टम TTS सेटिंग मैंने आपको बताई दी यह सिस्टम TTS सेटिंग है सारी यह तो आपका सिस्टम TTS सेटिंग खोलोगो तो यह सारी मेन जो फोन के खुद की सेटिंग हो खुल जाएगी यह यह सिस्टम TTS की सेटिंगर एंडिल्ट आपको इसकी वह मेन पफूस्टम TTS सेटिंग करते हो यह ज्यादा कुछ nota नहीं है बड़ देखें आपकोपर पॉर सब्सक्राइब करें पर नहीं कर वाना यह से बनकर जीए अपृस्टों इस्टार्ड आ ना custom symbol definition settings ये custom symbol आप defined भी कर सकते हैं इसमें इसको आपने ही साब से आप से और से आप सेट कर सकते हैं कौन से symbol आपको बुल्वान या कौन से बुल्वान या कौन से बुल्वान ये अधर सेटिंग में दिखा लेथे आप रिंग यह इंकमिंग फोल्यम से करता है उब पॉल्यम को बताएगा को पैसके अप्शिन रिकोर्डिंग करेंग कर्रेंग तो इसे मुट्बी कर सकते है यहां से option on कर दोगे तो जब recording चल रही होगे तो mute हो जाएगा यह अपने आप यहां से आप अगर इने accessibility volume by chance आपके phone में काम नहीं करता धंग से आप इसको on करोगे तो fluctuation जो होगी उसे यह रोकेगा कुछे हाल तक तो accessibility volume फिर सही से काम करेगा यह वही वह लोग वेक स्क्रीन वाला था तकर वो काम नहीं करता है आप अपड़ रहे हो और आपको डिश्टब कर रहा है मानों पड़ते बड़ते स्क्रीन बंदोगेरी यह बुलना बंदो गया तो आप इसे ओन करेंगे तो थोड़ा सा और एनेसी वाजाती हो इसको चेक करना चाहिए फोन आते तो अच्छा रहता है यह 919 इस तरह से बोलता अच्छा लगता है क्यापिटल लेटर को बूले टाइपिंग लेटर के साथ तो यह चलिए इतनी सेटिंग ते और कुछ बिशेश होता नहीं है ज्यादा डिटेल में जाने की कुछ जूरत नहीं है आपको पहले मैंने पूरा बताया वाइस के विशेम कैसे करते हैं इसके अंदर आपको जान फीड़ेग चेक अब मैं इसको आफ कर दूँगा लेबल्स सांद एक अब ऑननी अब सांद नहीं रहा है संब और ओं कर दूँगा तो यह देखिये की अवाज आपको स्नाइदेगे और यह थांद स्कीम है अ आपकोई भी सांद स्कीम यहां से डाउनलूट कर सकते हैं इसके डाउनलोड सोस्टेस से या क्या बोलते सक कुछ और नाम है आगे आएगा वह एक्टेंशन निया देखिए यहां से यह कुछ मैंने डाउनलोड करके है अलग अलग करकी है यह देखिए आपल की आवाज आलोगी इस साउंड स्कीम का वॉल्यम है यह साउंड स्कीम में वापस आपनो ही करते है जाते ही चालो इससे वाली अधी ह साउंड स्कीम मेनेजर आप लग-णाप एस साउंड स्कीम में एंनिजर अलग अलग तरीके के सॉंड चला आप के लिए क्या साउंड सेट करना fell है और आप आप यहां से sound team download, इसमें click करोगे, तो यहां से और भी sound scheme आप download कर सकोगे, आप कर सकते हो यहां से, enter keyword text box, enter keyword text box, space, space, labels, default, यहां पर आप कोई भी key डाले और फिर वो download हो जाएगा, sound scheme, enter keyword text box, space, ठीक है न, यहां से आपको मिल जाएगी, कोई जिक डाले नहीं मिले तो हिर आप लगिन सोर्से से डाउनलोड कर सकते है, download more sound themes, haptic feedback check box unchecked, यह haptic feedback है न, कि vibrate भी करेगा साथ में, और यह, intensity कितना करवाना आपको, इसे बाद, यह operation settings है, यह थोड़ा सा बाद में बताएंगे, आपको यह थोड़ा बड़ा है option, तो अगले वीडियो में इस पर चर्चा करेंगे, कि क्या-क्या चीजे है, कैसे काम करती है, ठीक है, तो आपको इतना काफी है, यह वैसे मैंने पहले बताई थी settings, लेकिन मैंने सोचा, अब क्योंकि नया comment screen reader थोड़ा update हो गया काफी, तो मैंने का उस पर थोड़ी सी बात कर ले जाया, आप लोग उसे, comment screen reader plus use कर रहा है हम, तो आप लोग के लिए एक अच्छी चीज है, comment screen reader अच्छा विकल्प है, आप लोग जिसे कोई, ऐसी वीडियो में सीखेंगे, इजाज़त दीजे अपने दो संदीप शर्मा को, जैहिन, जैभारत, एक बात तुम्हें बताना भूली कि, आज शाम को, चार बज़े आपके लिए एक बहुत ही शान्दर वीडियो आने वाला है, आपकी कही समस्चों का समाधान लेकर आएगा, जरूर बने रहेगा हमारे चैनल तेक्न विच यूट्यूब चैनल पर मुझे दीजिए इजाज़त मिलते हैं से आपके चार बज़े, यहीं समस्चों का, आपके लिए, आपके लिए, यहीं से टार।